नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में जिसका नाम है Civilplusit techno. And दोस्तों first of all happy Diwali. तो दोस्तों आज की वीडियो हम डिस्कस करने वाले हैं tunnel boring machine के बारे में। tunnel boring machine क्या होती है, उसके टाइप्स और कैसे काम करती है, उसके बारे में थोड़ी बहुत इस वीडियो में हम बात करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। tunnel boring machine को मूल भी कहा जाता है, जिसका यूज़ खुदाई के लिए किया जाता है। इस मशीन में एक सर्कुलर क्रॉस सेक्शन का प्रयोग किया जाता है जो कि इसके सामने के हिस्से पर लगाया जाता है, जिसका काम होता है मिट्टी और पत्थरों को बाहर निकालना। इसका प्रयोग माइक्रो टनलिंग के लिए भी किया जाता है। TBM machine का इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया है कि इसका उपयोग रेते से लेकर जो भी हार्ड रॉक्स या फिर सख्त पत्थरों को भी निकालने के लिए किया जा सके। टनल डायामीटर की रेंज 1 मीटर से लेके 17.6 मीटर तक हो सकती है। 1 मीटर के डाया वाले TBM का प्रयोग माइक्रो टनल और छोटी टनल के लिए किया जाता है और इसके अलावा 17.6 डायामीटर वाले टनल का प्रयोग बड़ी सुरंगों के लिए किया जाता है। 1 मीटर से कम डाया की जो TBM machine है उसका प्रयोग ट्रंचेस के निर्माण के लिए और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शनल ड्रिलिंग के लिए किया जाता है। TBM का प्रयोग केवल सर्कुलर टनल में ही नहीं किया जाता, इसके अलावा इसका प्रयोग आप non circular tunnel including U shape, horseshoe, square और रेक्टेंगल टनल के लिए भी किया जा सकता है। tunnel boring machine का एक प्रयोग अल्टरनेटिव की तरह किया जाता है ड्रिलिंग एंड ब्लास्टिंग प्रोसेस की जगह पे, जो कि मोस्टली हार्ड रॉक और कन्वेंशनल हैंड माइनिंग की जगह यूज़ की जाती है। tunnel boring machine का प्रयोग नॉर्मली शहरी और घनी आबादी वाले क्षेत्रों में किया जाता है, क्योंकि इन क्षेत्रों में आप माइनिंग और ड्रिलिंग मेथड का प्रयोग या फिर ब्लास्टिंग मेथड का प्रयोग नहीं कर सकते। अगर हम ड्रिलिंग और माइनिंग या फिर ब्लास्टिंग मेथड का प्रयोग करते हैं तो उससे काफ़ी ज़्यादा साउंड प्रोड्यूस होता है और वाइब्रेशन भी होती है, जिसकी वजह से अगर हम अंडरग्राउंड अगर टनलिंग का प्रयोग कर रहे हैं, बना रहे हैं या कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं तो उससे वहाँ के आस-पास के घरों में दरारें पड़ सकती हैं और डैमेज हो सकता है। जैसे कि आप जानते हैं TBM का एडवांटेज है कि ये मशीन वेरी लिमिट डिस्टर्बेंस और काफ़ी स्मूथली काम करती है, जिसकी वजह से आसपास की जगह पर शोर नहीं होता और वाइब्रेशन प्रोडक्शन भी बहुत कम होता है, जिससे कि प्रॉपर्टी डैमेज के चांसेस लेस हो जाते हैं। TBM का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि यह मशीन शहरी क्षेत्रों के लिए। TBM के डिसएडवांटेज के बारे में अगर हम बात करें तो इसका सबसे बड़ा और नुकसान और डिसएडवांटेज यह है कि इसके अप फ्रंट की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा होती है और TBM को कंस्ट्रक्ट करना भी काफ़ी महंगा पड़ जाता है। इसके साथ ही इसका ट्रांसपोर्टेशन भी काफ़ी मुश्किल होता है। जितनी लंबी टनल होगी उतना ही tunnel boring machine cost कम होती है as compare to drilling and blast method. इसका मतलब यह निकलता है कि सुरंगों का निर्माण TBM के द्वारा काफ़ी एफिशिएंटली हो सकता है, जिससे कि प्रोजेक्ट कंप्लीट वर्क टाइम घट जाता है और प्रोजेक्ट टाइम से पहले ही कंप्लीट हो जाता है। इसके अलावा अगर हम ड्रिलिंग और ब्लास्ट मेथड की बात करें तो इसमें जितनी ज़्यादा लंबी सुरंग होगी खर्चा भी उतना ही ज़्यादा होगा। इसलिए आजकल TBM machine का काफ़ी ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। चलिए TBM machine के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं। पहली TBM machine के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं। The first successful trenching shield को सर मार्क स्लामबार्ड ब्रुनल के द्वारा बनाया गया था, जिसके द्वारा 1825 में थॉमस टनल का निर्माण किया गया था। उसके बाद पहली बोरिंग मशीन जो कि अस्तित्व में आई उसे Henry Joffers Marks mountain slicer द्वारा बनाया गया, जो कि किंग ऑफ सार्डिनिया 1865 में फ्रेजुस रेल टनल के निर्माण में काम लाई गई, जिसमें कि एक रेल टनल का निर्माण किया गया था, जो कि फ्रांस और इटली और कनाडा की एक कंपनी जिसका नाम the Robbins company है ने 14.4 मीटर डाया की TBM machine का निर्माण किया, जिसका आज यूज़ होता है। इसका उपयोग नायग्रा टनल प्रोजेक्ट के लिए किया गया था। यहाँ पर तीन प्रकार की TBM machine का प्रयोग किया जाता है, जिसमें hard rock TBM, soft ground TBM और उसके अलावा माइक्रो टनल TBM का प्रयोग किया जाता है। तो इसमें जो पहली हम यूज़ करने वाले हैं वो है hard rock TBM। Hard rock के केस में ये तो शील्डेड और ओपन टाइप की TBM का प्रयोग किया जाता है। Hard rock TBM disc cutter के द्वारा हार्ड रॉक को एक्सवेट करती है, जो कि उसके कटर हेड पर लगाया होता है। डिस्क कटर कुछ इस तरीके से काम करता है जिससे कि एक प्रेशर क्रिएट होता है और पत्थर टूटना शुरू हो जाता है, जिससे उसे टनल के बाहर निकाल दिया जाता है। कटर हेड के एक एक सिस्टम लगाया जाता है जिसमें कि एक कन्वेयर बेल्ट दी गई होती है जो कि वहाँ पे हार्ड रॉक स्ट्राटा को बाहर निकालने का काम करती है। इसमें जो दूसरा हमारे पास टाइप है वो है soft ground TBM। Soft ground में तीन प्रकार की TBM का प्रयोग होता है। इसमें पहला है अर्थ प्रेशर बैलेंस, दूसरा स्लरी शील्ड और तीसरा ओपन फेस टाइप। इसमें स्लरी शील्ड और ओपन फेस टाइप TBM का प्रयोग single shield TBM thrust cylinder का प्रयोग करके आगे लाया जाता है, जिसका प्रेशर कंक्रीट के अगेंस्ट होता है। उसके अलावा अर्थ प्रेशर बैलेंस मशीन का प्रयोग सॉफ्ट ग्राउंड और 7 बार से कम के लिए किया जाता है। इसमें 7 बार्स मीन्स जो स्टील बार्स प्रोवाइड की गई हैं एज ए कंस्ट्रक्शन में कास्टिंग के वक्त जो यूज़ करते हैं उसका मतलब 7 बार है। इसमें केवल कटर हेड में डिस्क कटर ही नहीं यूज़ किया जाता, इसके अलावा tungsten carbide cutting bits, carbide disc cutters, drag picks and hand rocks disc cutter का भी प्रयोग किया जाता है। इसमें अंतिम और जो लास्ट हमारे पास ऑप्शन है micro tunnel shield method. Micro tunnel shield method का प्रयोग डिगिंग टेक्निक जैसे कि स्मॉल टनल और डिमिनिश जनरल टनलिंग शील्ड के लिए किया जाता है। माइक्रो टनल शील्ड मेथड में TBM का डाया 1 मीटर से लेकर 1.5 मीटर के बीच में ही होता है। तो व्यूअर्स, होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इसमें जो जानकारी है वो आपके लिए काफ़ी होगी, या फिर आपको इस तरह की कोई भी जानकारी और प्राप्त करनी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए एंड शेयर करिए, और मैं इससे रिलेटेड ऐसी जानकारी के वीडियोज़ आपके लिए डालता रहूँगा। Thank you.